तो और शिनोबीस कैसे हो?
जय हिंद दोस्तों।
आज हम बात करने जा रहे हैं boruto के फेथ के बारे में और boruto के रिगार्डिंग तीन प्रोफेसीज के बारे में। और अगर तुम्हें ऐसा कंटेंट देखना पसंद है तो इस चैनल को Subscribe करो। So now without wasting further more time let's start our video.
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
So start करते हैं हमारी फर्स्ट prophecy से, जो कि है तोनेरी ओसुसुकी की। boruto एनिमे के एपिसोड नंबर 8, जिसे कि एनिमे कैनन माना जाता है, इस एपिसोड में तोनेरी boruto की ड्रीम में आता है और उसे उसके फेथ के बारे में बताता है और तोनेरी boruto को बताता है उसकी राइट I के बारे में, जो कि फ्यूचर में स्टार ऑफ होप बनने वाली है। और आगे जाके इस एपिसोड में हमें पता चलता है कि तोनेरी बात कर रहा था boruto की जोगान के बारे में, जो कि boruto यूज कर रहा था कवाकी के अगेंस्ट प्रोलॉग सीन में। और आगे चलकर हमें बताई दिया गया था कि ये जो जोगान है वो ओसुकी गॉड का दोजुत्सु है और इससे हमें पता चलता है कि boruto child of prophecy हो सकता है। और तोनेरी की इस prophecy में पता चलता है कि boruto बहुत से टफ टाइम से गुजरा होगा, जिससे उसने जोगान को अवेक कर लिया होगा कवाकी और boruto के प्रोलॉग फाइट सीन के कई साल पहले ही। और अब चलते हैं हमारी सेकंड prophecy की तरफ, जो कि है मोमोशिकी की। boruto एनिमे के एपिसोड 65 में मोमोशिकी ने यह कहा था,
その青き瞳はいずれ貴様から全てを奪い去る。
यहाँ मोमोशिकी boruto की जोगान के बारे में बात नहीं कर रहा है, यहाँ मोमोशिकी बात कर रहा है boruto की दोनों आंखों के बारे में। और Chapter 67 में मोमोशिकी ने हमें बताया था कि इस prophecy को आने में अभी बहुत सारा टाइम बाकी है। और जो डिस्ट्रॉयड कोनोहा विलेज हमने प्रोलॉग सीन में देखा है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली कवाकी ने डिस्ट्रॉय किया होगा करंट सिनेरियोज के हिसाब से। और मोमोशिकी की those blue eyes will eventually take everything from you का मतलब कोनोहा विलेज का डिस्ट्रक्शन हो सकता है। और तोनेरी और मोमोशिकी दोनों की ही प्रोफेसीज को हम मिलाए तो तोनेरी की स्टार ऑफ होप वाली लाइन से मतलब ये निकाल सकते हैं कि boruto की जोगान boruto के लिए एक लास्ट ऑप्शन बची है कवाकी या फिर एक अननोन एनिमी से फाइट करने के लिए, जो कि हमें इस सीरीज में अभी तक नहीं बताया गया है। और मोमोशिकी के ब्लू आईज वाले स्टेटमेंट से हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि boruto फ्यूचर में जाके अपनी आंखों से कोनोहा विलेज का डिस्ट्रक्शन देखेगा और अपने लव वंस को खोते हुए भी देखेगा। boruto के लेटेस्ट मांगा चैप्टर्स में हमने देखा है कि कैसे मोमोशिकी अपने खुद के रिवाइवल को सेक्रीफाइस करते हुए boruto को फिर से जिंदा कर देता है और अब मोमोशिकी boruto की बॉडी के अंदर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ जिंदा रहेगा। सो, ऐसा हो सकता है कि मोमोशिकी boruto को जोगान के बारे में कुछ मेजर इन्फॉर्मेशन दे दे, क्योंकि हमने प्रोलॉग सीन में boruto को जोगान यूज करते हुए देखा है और जोगान अवेक करने के लिए boruto ने ट्रेनिंग कहीं ना कहीं तो की होगी। और ऐसा हो सकता है कि एक नया ओसुसुकी आके boruto को जोगान को कंट्रोल करने की और उसे अवेक करने की ट्रेनिंग दे। और अगर ऐसा नहीं होता है तो मोमोशिकी ही बचता है जो कि boruto को जोगान को कंट्रोल करने और उसे अवेक करने की ट्रेनिंग देगा। और अब चलते हैं हमारी थर्ड prophecy की तरफ, जो कि है गारागा से रिलेटेड। boruto एनिमे में जब मीट्स की विलेज छोड़ के चला जाता है, उसी आर्क में रियूजी के में रहने वाले गारागा के साथ boruto अपना समनिंग कॉन्ट्रैक्ट स्टैब्लिश करता है। और यही समनिंग कॉन्ट्रैक्ट इस पूरी सीरीज में one of the greatest mysteries में से एक है और ये एक मेजर फोरशैडोइंग भी है। और ये एक मेजर फोरशैडोइंग इसलिए है, अगर तुम ध्यान से देखो तो गारागा की राइट I में एक स्कार है जो कि सिमिलर है boruto की राइट I के स्कार से। गारा को उसका ये स्कार कैसे मिला है इसके बारे में हमें उसकी बैक स्टोरी में बताया गया है। गारागा ने बहुत समय पहले एक शिनोबी के साथ एक समनिंग कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट किया था और एक बैटल में वो शिनोबी रिट्रीट करना चाहता था बट गारागा लड़ना चाहता था। तो शिनोबी ने गारा को बिट्रे करते हुए गारागा पर अटैक कर दिया अपनी लाइटनिंग रिलीज से और वह अटैक सीधा गारागा की राइट I पर जाके लगा, जिससे गारागा ब्लाइंड हो गया। गारागा और boruto दोनों को ही उनकी राइट I में स्कार है। इसका मतलब boruto भी गारागा का फेथ शेयर करता है और फ्यूचर में आगे जाके कोई ना कोई boruto को भी बिट्रे जरूर करेगा और वो और कोई नहीं कवाकी ही है। आगे जाके कवाकी और boruto दोनों का ही ब्रदरली बॉन्ड टूट जाएगा जब कवाकी अपनी आइडियोलॉजी से इस शिनोबी सिस्टम को चेंज करना चाहेगा। कवाकी के पास अभी ढेर सारी पावर्स हैं और वो आगे जाके भी ढेर सारी पावर्स को गेन करेगा और आगे जाके ये पावर्स कवाकी की मेंटेलिटी को टोटली चेंज कर देंगी और कवाकी अपने आप को एक मसीहा मानने लगेगा जो कि इस बेकार से शिनोबी सिस्टम को चेंज करना चाहता है। और ये सब करने के लिए कवाकी ने पूरे कोनोहा विलेज को खंडर में बदल दिया। According to prologue scene, Konoha village को डिस्ट्रॉय करने से पहले naruto और कोनोहा विलेज में रहने वाले लोगों को दूसरे डायमेंशन में पहले ही इवैक्यूएट कर दिया गया होगा और boruto कवाकी को अकेला ही फेस कर रहा होगा। कवाकी ने सिर्फ boruto को ही धोखा नहीं दिया है, कवाकी ने naruto को भी धोखा दिया है जिसने उसे सब कुछ सिखाया है। और naruto ने कवाकी को एक गलत कदम उठाने से रोकने की पूरी पूरी कोशिश की थी बट कवाकी नहीं रुका। और अगर अब बात करें boruto के स्कार के बारे में तो अगर जोगान कैनन है तो कवाकी को लगा होगा कि boruto की ये जोगान आगे जाके उसके प्लान्स में एक बहुत बड़ा ही हर्डल बन सकती है। तो कवाकी ने boruto की जोगान को डिस्ट्रॉय करने का ट्राई किया बट फॉर्चुनेटली boruto के पास उसकी जोगान की पावर्स फिर से आ गई और कवाकी का प्लान फेल हो गया। बट अगर जोगान कैनन नहीं है तो कवाकी boruto की ब्याकुगान पर अटैक करेगा इस उम्मीद से कि वो boruto की ओसु की पावर्स और पोटेंशियल को कम कर सके। और जहां तक मुझे लगता है प्रोलॉग फाइट सीन boruto के ही फेवर में होगा और अगर ऐसा नहीं होता है तो ये एक नए एडवेंचर की शुरुआत हो सकती है कवाकी और boruto के लिए। सो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं 28 अप्रैल के बाद, तब तक के लिए बाय। अरे यार फटी पड़ी है, एग्जाम में क्या लिख के आऊँगा।